गुड डे स्टूडेंट्स, मैं सौरभ सर आपका इस वीडियो में स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले कि Two Digit Number का स्क्वायर एग्जैक्टली कम से कम स्पीड में कैसे फाइंड आउट करना है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहना चाहता हूं कि ऐसे ही अगर मैथमेटिक्स से रिलेटेड कुछ शॉर्ट ट्रिक्स अगर आपको स्टडी करने हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो स्टार्ट करते हैं हम इस वीडियो को। तो देखिएगा, Two Digit Number का स्क्वायर जनरली हमें बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करता है जब हायर क्वांटिटी एग्जाम के साथ हम डील करते हैं। तो एट दैट टाइम स्क्वायर जल्दी से जल्दी फाइंड आउट करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ताकि इसमें आपका वर्क कंज्यूम हो और जो भी आप कैलकुलेशन करना चाहते हो वो जल्दी से जल्दी आप परफॉर्म कर सकें। तो कोई भी Two Digit Number का स्क्वायर अगर आप फाइंड आउट करना चाहते हो कम से कम समय में, तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको वन डिजिट नंबर के स्क्वायर्स आपको लर्न करने ज़रूरी है। आई होप आपको ये लर्न होंगे। जैसे वन का स्क्वायर वन रहेगा, टू का स्क्वायर फोर आएगा, थ्री का स्क्वायर नाइन आता है, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, सिक्स का स्क्वायर आने वाला है थर्टी सिक्स, सेवन का स्क्वायर आने वाला है फोर्टी नाइन, एट का स्क्वायर आने वाला है सिक्सटी फोर, नाइन का स्क्वायर आएगा इसके बाद एटी वन। तो ये हमारे बेसिक नाइन डिजिट्स है जिनके स्क्वायर आपको पता होने ज़रूरी है, तभी आप Two Digit Number के स्क्वायर्स को इजीली फाइंड आउट कर सकते हो। अब देखो, अलग-अलग नंबर के सीरीज को अलग-अलग कुछ ट्रिक्स यूज किए जाते हैं। जैसे देखिएगा, अब आपको एक फॉर्मूला तो पता ही होगा जो हमने बचपन से आप मतलब फिफ्थ स्टैंडर्ड से हम स्टडी करते आ रहे हैं पाइथागोरस थ्योरम का, A square plus two A B plus B square. तो यही फॉर्मूले के कुछ ट्रिक्स के साथ हम Two Digit Number का स्क्वायर निकालने वाले। ओके, अलग अलग ट्रिक्स होते हैं बच्चों, जो आपको सही लगे और जो आपको अच्छे से समझ में आए वही प्रिपेयर कीजिएगा। जैसे स्टार्ट करते हैं हम इलेवन का स्क्वायर, ये फर्स्ट Two Digit Number है हमारा। Two Digit Number आपको पता होंगे बच्चों, टेन से स्टार्ट होते हैं और नाइन्टी नाइन पर खत्म होते हैं। तो टेन का स्क्वायर निकालना तो बहुत ईजी चीज है। देखिएगा, टेन का स्क्वायर अगर हम करना चाहते हैं तो सबसे पहले वन का स्क्वायर आपको पता होना चाहिए वन, और एक जीरो का स्क्वायर अगर आप लेते हो तो दो जीरो बन जाता है बच्चों। तो टेन का स्क्वायर डेफिनेटली कितना आने वाला है, हंड्रेड। इज इट ओके? तो अभी टेन से लेकर नाइन्टी नाइन के बीच में कोई भी नंबर का अगर आप स्क्वायर करना चाहते हो तो within four to five seconds में आप कर सकते हो। कैसे करना है वो भी आप समझ लीजिएगा। जैसे इलेवन स्क्वायर, अब हम इसका स्क्वायर करना फाइंड आउट करना स्टार्ट कर देते हैं। तो पहले देखो, फर्स्ट नंबर को ए कंसिडर करना है, सेकंड नंबर को बी कंसिडर करना है। ओके, एट फर्स्ट। फिर ए का स्क्वायर आपको सबसे पहले लिखना है, यहाँ पर। उसके बाद बी का स्क्वायर लिखना है और बीच में जो टर्म रहेगा वो आपको लिखना है टू ए बी ओके तो इस वे से आपको स्क्वायर फाइंड आउट करना है इलेवन का। तो देखो ए मतलब वन है हमारा और वन का स्क्वायर कितना रहने वाला है वन तो बी का वैल्यू भी वन है तो बी का अगेन स्क्वायर वन आएगा। अब बीच में टू ए बी टर्म रहेगा। ए और बी दोनों का भी वैल्यू देखिएगा बच्चों वन वन है। तो two into one into one तो कितना आने वाला है बच्चों टू तो ये हो गया वन इलेवन का square that is one twenty one okay so like that हम अब नेक्स्ट नंबर की ओर प्रोसीड करने वाले बच्चों दैट इज़ ट्वेल्व स्क्वायर तो ट्वेल्व का स्क्वायर करते वक्त आपको फ़र्स्ट नंबर को ए ट्रीट करना कंसिडर करना है सेकंड नंबर को बी कंसिडर करना है। तो देखो आप, सबसे पहला टर्म आने वाला है ए स्क्वायर दूसरा टर्म आने वाला है बी स्क्वायर और बीच वाला टर्म रहेगा बच्चों टू ए बी ओके तो आप देखिएगा बच्चों ए मतलब वन है तो वन का स्क्वायर वन आने वाला है। बी स्क्वायर बी मतलब टू है टू का स्क्वायर डेफिनेटली फोर आएगा। और बीच में टर्म देखिएगा बच्चों टू ए बी है टू इंटू ए का वैल्यू आप देखिएगा बच्चों वन है और बी का वैल्यू टू है तो टू इंटू ये टू ए बी टर्म्स को अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ तो क्या आने वाला है? Two into one into two that is four आने वाला है तो बीच में भी फोर आएगा तो हो गया वन फोर्टी फोर ट्वेल्व का स्क्वायर ओके इसके बाद देखिएगा बच्चों थर्टीन का स्क्वायर अगर हम निकालना चाहते हैं तो फिर वो कैसे करना है? थर्टीन का स्क्वायर निकालते हो ए हमारा वन रहेगा बी हमारा थ्री रहेगा तो ए स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर वन आएगा बी स्क्वायर मतलब थ्री का स्क्वायर दैट इज़ नाइन आएगा, और बीच में जो टर्म रहेगा वो टू ए बी टर्म रहने वाला है तो two into one into three that is six आने वाला है तो वन सिक्सटी नाइन ये हो गया हमारे थर्टीन का स्क्वायर लाइक that fourteen का स्क्वायर निकालते हो आप बच्चों, यहाँ से आगे याद रखना है फोर्टीन फोर के स्क्वायर के आगे जितने भी मतलब अगर हमारा last digit four five six seven eight nine अगर आता है ना तो इन डिजिट्स के बारे में कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा बच्चों। ये टू डिजिट मतलब इन नंबर्स के जो स्क्वायर है वो टू डिजिट नंबर्स हैं। तो फिर ऐसे बीट के साथ कैसे डील करना है वो देखिएगा। तो देखो अब बच्चों, यहाँ पर भी हमें फ़र्स्ट नंबर को ए ट्रीट करना है, सेकंड नंबर को बी ट्रीट करना है। तो पहला टर्म हमारा आने वाला है ए स्क्वायर, दूसरा टर्म हमारा आने वाला है बी स्क्वायर, ओके मतलब लास्ट टर्म, और बीच वाला टर्म आने वाला है टू ए बी। तो आप देखिएगा बच्चों, ए का स्क्वायर मतलब ए तो वन है, तो वन का स्क्वायर डेफिनेटली बच्चों कितना रहने वाला है, ऑब्वियसली वन रहने वाला है। बी मतलब फोर है, फोर का स्क्वायर डेफिनेटली आपको पता है बच्चों सिक्सटीन है, लेकिन sixteen is a two digit number. तो देखिएगा बच्चों, ऐसे कंसिडरेशन, ऐसे कैलकुलेशन करते वक्त आपको थोड़ा ऑर्डर याद रखना है, कैसे कैसे नंबर्स को लिखना है। अभी इसमें हमें ए स्क्वायर जो रहेगा बच्चों, ये सबसे फ़र्स्ट प्रायोरिटी में आपको लिखना है। उसके बाद टू ए बी वाला जो टर्म रहेगा ये सेकंड पोजीशन पर आपको लिखना है, ओके। तो टू ए बी मतलब देखिएगा बच्चों सेकंड टर्म रहेगा, तो टू ए बी, तो टू ए का वैल्यू वन और बी का वैल्यू फोर, तो एट इंटू वन एट रहेगा, एट तो टू ए बी टर्म का आंसर बच्चों एट आने वाला है। तो ये एट सेकंड ऑर्डर में मतलब थोड़ा नीचे लिखना है फ़र्स्ट टर्म के, ये हमारा ए स्क्वायर टर्म है, ये टू ए बी टर्म हुआ। और बी स्क्वायर टर्म सबसे लास्ट में लिखना है बच्चों, बी का वैल्यू देखो फोर है और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन है तो इस सिक्सटीन को इस वे से लिखना है। Is it okay? ऐसे ऑर्डर में आपको बच्चों ये पूरा मतलब नंबर्स को अरेंज करना पड़ेगा, तभी फाइनल आंसर सही आएगा। तो अब देखो यहाँ पर कुछ नहीं, मतलब सिक्स है तो पहला डिजिट हमारा सिक्स आने वाला है, एट प्लस वन कितना आने वाला है नाइन, और लास्ट में वन आएगा, तो फाइनल आंसर आने वाला है इसका वन नाइनटी सिक्स। ओके, अभी देखो बच्चों फिफ्टीन का स्क्वायर अगर हमें निकालना है तो फिफ्टीन का स्क्वायर निकालते वक्त आपको अनदर एक ट्रिक है, जो ट्रिक आपको अच्छे से लगे वो करो, अदरवाइज आप जैसे मैंने ये बताया उसी बीट से आप भी आप इसको सॉल्व कर सकते हो। लेकिन दूसरा ट्रिक इसका ईजी है, फाइव का स्क्वायर बच्चों देखो कितना रहता है ट्वेंटी फाइव, तो वो ट्वेंटी फाइव लिख देना। और इसके बाद जो वन है ना, फ़र्स्ट वाला डिजिट जो है ना हमारा, बी जो है हमारा फाइव, तो उसका स्क्वायर डायरेक्ट लिख देना ट्वेंटी फाइव। और जो हमारा फ़र्स्ट टर्म है ए, इसका नेक्स्ट नंबर कौन सा आता है बोलो बच्चों, वन के बाद कौन सा नंबर आता है, टू आता है। तो नेक्स्ट नंबर और प्रीवियस नंबर इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन करना, that is two into one, तो कितना आ जाएगा बच्चों टू ट्वेंटी फाइव। तो हो गया ये फाइनल आंसर। तो यही ट्रिक को हम पहले अच्छे से समझ लेते बच्चों। फिफ्टीन का स्क्वायर हो गया, अभी ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर करते वक्त भी यही ट्रिक यूज करना है। फाइव का स्क्वायर लिख देना बच्चों ट्वेंटी फाइव, और टू का स्क्वायर, सॉरी टू का स्क्वायर नहीं करना है, टू का नेक्स्ट नंबर कौन सा रहने वाला है बच्चों थ्री, तो टू थ्री जा कितना आने वाला है ये सिक्स, तो हो गया इसका square six twenty five. Okay, तो ये जो ट्रिक है ना बच्चों, ये पर्टिकुलरली ऐसे नंबर के साथ यूज करना है जिसका लास्ट डिजिट फाइव है। तो इसके साथ हम फोर्टी फाइव का भी स्क्वायर इजीली कर सकते हैं बच्चों। फोर्टी फाइव का स्क्वायर निकालते वक्त आपको क्या यूज करना है, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और फोर के आगे का नंबर कौन सा है बच्चों फाइव है, तो फोर इंटू फाइव कितना आने वाला है ट्वेंटी, तो लिख दो यहाँ पर। तो ऐसा ये बिट पूरा रहने वाला है, इज इट ओके? तो ऐसे ही सभी नंबर्स का बच्चों आपको प्रैक्टिस करना है, जितना आप ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही इस ट्रिक में आपको अच्छे से परफेक्शन आएगा। ओके, और सभी प्रोबेबिलिटीज इसके करके देखना, बड़े बड़े नंबर भी लेकर आप इसको कर सकते हो। ओके, और तब जाकर आपका फाइनल आंसर अच्छे से आने लगेगा। ओके, इसके लिए आपको बच्चों नंबर ऑफ टाइम प्रैक्टिस करना पड़ेगा। ओके, और एक बार अगर आपने इसमें परफेक्शन ला लिया तो बहुत कम समय में आपका स्क्वायर निकालना स्टार्ट हो जाएगा। कोई भी ट्रिक तब तभी अच्छे से काम में आता है बच्चों जब उसको परफेक्टली आप कैसे यूज करना है ये आपको पता हो। ओके, अदरवाइज वो ट्रिक रॉन्ग भी हो सकता है उससे उससे आंसर, तो इस वजह से प्रैक्टिस कीजिएगा। ओके, और सभी नंबर्स का स्क्वायर करके देखिएगा। ये वीडियो अगर जरूर आपको कुछ हेल्प करता है तो जरूर इसको लाइक कीजिएगा और आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और भी कुछ ट्रिक्स एंड जो भी मैथमेटिक्स के ट्रिक्स या फिर कुछ अनदर कुछ बिट्स रहते हैं तो इससे रिलेटेड जितने भी वीडियोस रहेंगे वो सब मैं आपको अपलोड करूंगा मेरे चैनल पर, तो ज़रूर देखते रहिएगा वीडियोस को। इस वीडियो में अब हम यही स्टॉप करते हैं। Thank you.